सद्धिमें बजयते, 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 सद्धि के शुक्ला सत्यमेव जयते में आपका बहुत-बहुत स्वागत है चार्ली चपली ने कहा था कि अगर आपकी आखों में आसू आ रहे हों तो आप बारिश में भीगने चले जाईए ताकि आपकी आख के आशू लोग ना देख पाएं कि यहां बिल्कुल क्योंकि दुख इतन कि चार्ली चपलीन ने जो अपना अंदाजे बयां था उनका बहुत एक खुबसूरत था कि आप बारिश में चले आई ताकि आपके आख के आँसू ना देखें और अगर आपको किसी ने धोका दिया है तो आप और विश्वास कीजिए और ज्यादा विश्वास आपको होन कंदा चाहिए और उस विश्वास को और बढ़ते रही धाले रही तो अगर किसी ने आपको पीडा दी है तो आप बहुत हसी है मुस्कुराइए आपको दुख है तो आप मुस्कुराइए यह चीज इसलिए जरूरी है सब इसलिए जरूरी है क्योंकि वो लोग अभागे हैं जिनको आपका प्रेम जिनको आपका विश्वास और जिनको आपकी जो आपके भाव प्रकट करने की जो स्थितिया थी जो भाव जो आप प्रकट करते थे उस समझ भी नहीं आए तो अब आगे वो लोग हैं अब आगे वो लोग हैं जुन्हों ने आपको दुख दिया हैं और आप उसके बदले मुश्कुरा रहे हैं और हस रहे हैं मुश्कुराने, प्रेम, विश्वास इन सब में एक सकारात्मक चीज होती है वो होता है सत्य है और जिस चीज में सत्य होता है वो कभी गलत नहीं होती है लोगों की आँखों पर तरह तरह के परदे पड़े होते हैं तो उस सत्य को उनको जानने में हमेशा से दिक्कत आएगी क्योंकि बहुत दिक्तावादी यूग ऐसा ही है लेकिन आप उस सच को अपने सास लेकर चादे हैं हाँ से खिलकिलाएं और विश्वास करें जब आप विश्वास करेंगे तो आप आगे बढ़ें जब आप आगे बढ़ेंगे तो जिन्दगी खुबसूरत होगे संद कबीर नगर में आज भी गुलामी की जिन्दगी जीने को मजबूर हैं लोग में दावल में एक महिला से शौचाले बनाने के लिए वसूले जा रहे थे पैसे मना करने पर शौचाले ना बनने देने की धमकी शाजापूर में एरफोन बना मौत का सबब एरफोन पर बात कर रहे युवक की ट्रेन से कट कर मौत क्या युवाओं को अपनी जान से नहीं है प्याद क्यों करते हैं एरफोन का लापरवाही से इस्तेमाल देश को आजाद हुए सत्तर साल का लंबा बना मौत कर देश को आजाद हुए पार सा गुजर चुका है लेकिन अंग्रेजों के जाने के बाद भी आजाद भारत में आज भी कुछ लोग गुलामों जैसी जिन्दगी जीने को मजबूर हैं संकबीर नगर जिले के नगर पंचायत मेहदावल में आज भी लोग जमिनदारी प्रता जैसी गुलामी की जंजीरों में चक्रे हुएं यहाँ जमिनदार दुकानों से 2 रुपई से लेकर 5 रुपई तक की वसूली करता है वहीं नगर पंचायत में अगर कोई मकान मानने के लिए एक इट भी रखता है तो जमिनदार मकान मालिक से बाकाइदा वसूली करते हैं इतना ही नहीं गोशाला इलाके के दलित पूर्वा में तो जमीदारों का खौफ इसकदर है कि हां मकान बनाना तो दूर लोग शौचाले भी नहीं बना पाते एक पीडित महिला आर्ती देवी ने अपना दर्द बया करते हुए अपनी पीडा सुनाई कि सरकार से उसे शौचाले बनाने के लिए पहली किस्त के 4,000 रुपे मिले थे जब उसने शौचाले बनाने के लिए गड़ा खोदा और इट मंगानी शुरू की वैसे ही वहाँ के तता कतित इस्तानिये जमीदारा आध धंके और उन्होंने शौचाले बनाने के पहले जमीदारी मागनी शुरू की यानि वसूली करनी शुरू की और जब आर्ती देवी ने जमिंदारी देने से मना कर दिया तो जमिंदारों ने शौचाल लेना बनाने की धंकी दी अब मैं आपको सुनाता हूं राकेश शिंग ये बीजेपी के विधायक हैं मेहदावल और ये क्या कह रहे हैं और इनकी वैथा क्या है क्योंकि इस खबर को अगर और तस्दीक करना हो तो इनकी जो जो वक्तव है वो ध्यान से सुनिए इनकी बाइट जो है इसको ध्यान से सुनिए क्या कि आखिरकार 70 साल बाद भी हम किस दुनिया में जी रहे हैं मेहदावल नगर पंचायत में जमिदारी पर्था लागू है आजादी के लगवाद 75 साल भी चुके हैं लेकिन आज भी वहाँ जमिदारी पर्था चल रही है और वहाँ पे गरीबों का सोसन है गरीबों का उत्पीडन है मैंने वहाँ नगर पंचायत में पूरा भर्मण करके सबसे वहाँ की सिति की जानकारी भी की है और वहाँ का बिकास भी और रुद है इस जमिदारी पर्था लागू होने के कान बहुत सारे जो बिकास के हमारे कार चल ले थे उस पे भी रुका हुआ है इसी कारण मैं इसमें पहल किया हूँ सासन में माने मुखमंत्री जी को मैंने पत्र दिया है कि यहां की जम्मिदारी को समाप्त किया जाए और यहां महदावल का जिससे समगर भिकास हो सके यह वक्त अवे यह स्टेटमेंट राकेश सिंग बीजेपी के हैं विधायक हैं यह सुनवाना इसलिए बहुत जरूरी था क्योंकि यह छेतरी प्रतिनिधी हैं विधायक हैं और अगर वो विधायक हैं और खुदी यह स्विकार कर रहे हैं कि यहां पर जमिनदारी की प्रतावी तक चल रही है तो कितना बड़ा सवाल या निशान है इस सिस्टम पर लोगतंत्र की दुहाई देने वालों पर लोगतंत्र के रक्षकों पर लोगतंत्र का जंडा बुलंद करने वालों पर कि जमीनदारी खत्म हुए अर्सा भी चुका है लेकिन इस देश के अंदर एक गाउं ऐसा भी है जहां अभी भी जमीनदारी प्रथा लागू है और सरकार का एक विधायक कह रहा है कि ये प्रथा खत्म होनी चाहिए लेकिन आज तक ये प्रथा खत्म नहीं हुई आप कि ये इस सिस्टम किस कदर सड़ा गला हुआ है सड़गल रहा है कितनी सरकारे आई होंगी कितनी सरकारे बनी होंगी और एक गाउं को वो जमीनदारी प्रथा से मुक्त नहीं करा पाए यानि कि जो सबसे जल्म ढाने वाला अगर अंग्रेजों के शासन में कोई व्यक्ती हो हुता था तो वह जमीदार था अगर आप उसको लगान नहीं देते ते वसूली नहीं देते थे तो वह आपकी खाल उधरवा लेता था उसको बेगारी करनी पड़ती थी और अगर उसके घेत में सूखा है तब भी उसको यह बताना पड़ता था कि नहीं तुमको ये पैसा देना है इस पर तमाम फिल्में बनी हम लोगोंने तमाम बार लेक पड़े होंगे लेकिन सच्चाई इतनी कड़वी है कि शायद बोलते हुए मुका जायका भी बिगड़ जाए अब मैं आपको सुना रहा हूँ जो जमिंदार है तारेश सिंग उनका क्या कहना है वो क्या कहते हैं इस पूरे मुद्दे पर आखिरकार वो अभी तक जमिंदार कैसे बने हैं और उनकी मन्शा क्या है जमिंदार जो है अपने जमीन की रजिस्ट्री नहीं करता है वो भले लाको करोडों की जमीन हो एक साधे कागज या इस्टाम पे जो है हम लिख के देते हैं और जम नया निर्मार होता है तो जो भी मेरा रसूख है वो लेते हैं और निर्मार की इजाज़त देते हैं लेकि जमीन बेचने की इजाजत हम नहीं देते हैं। कि हम भी चाहते हैं कि जमीन दारी प्रथा यहां से भी खत्म हो और हमको मुआफ़जा दे तो इसका मतलब कहीं मुआफ़जे को लेकर फाइल एट की हुई हैं लेकिन फाइल एट की हुई हैं और वो फाइल किस तरह का संदेश दे रही हैं और इस गाउं में किस तरह के हालात हैं हम कहते हैं हमने 70 साल की आजादी हासिल कर ली है लेकिन हम एक प्रथा को एक गाउं से खत्म नहीं कर पाए हैं और वो जू की तू चली जा रही है क्या इसके लिए वहां के DM जिम्मेदार नहीं है क्या उसके लिए वहां के प्रतिनिदी जिम्मेदार नहीं है क्या उसके लिए तमाम पहले की सरकारें और अब की सरकारें जिम्मेदार नहीं है क्या उसके लिए जो हमें बड़े-बड़े सपने दिखाते हैं नेता वो जिम्मेदार नहीं है क्यों अभी तक वहाँ पर ये जम्मिन्दारी प्रथा चल रही है और जिसको कहा जा रहा है जबकि जम्मिन्दारी एबॉलिश हो चुकी है इस देश से खत्म हो चुकी है लेकिन क्या करें साब कुछ तस्वीर में ऐसे बड़नुमा दाग अभी तक जिन्दा हैं जिनको हटाने और साफ करने की कोई जरूरत किसी को महसूस नहीं होती है क्योंकि होता ये है कि जब आपके चेहरे पर धूल जमी हुई है और आप पोश्टे आईने को हैं तो वो जो धूल है वो हमेशा चेहरे पर ही जमी रहेगी क्योंकि आपको लग रहा है कि जो धूल है वो चेहरे पर है लेकिन आईने पर है लेकिन आप तो पोश अपना आईना रहे हैं हमें आपको बताता हूँ क्या है जमिंदारी उन्मूलन आजादी से पहले भारत में सामंति सिस्टम था कि देश के सामाजिक ताने माने को चोट पहुंचा चुका था तब जमीन का मालिकान हक कुछ ही लोगों के पास था जबकि बाकी लोगों की जरूरते भी नहीं पूरी हो आई नेरु सरकार में भूमी सुधार कानून लाया गया जिसमें से एक जमिंदारी उन्मूलन कानून था कैसे आया जमिंदारी उन्मूलन कानून यह आपको बताता हूँ 1950 में भारत सरकार का पहला प्रमुकिशी सुधार हुआ उत्तरप्रदेश मध्यप्रदेश बिहार मे पहले ही ये बिल ले आया गया था मदरास असाम और बॉंबे में मुंबई में ये 1949 में बिल आया गया सभी राजों ने यूपी के प्रारंबिक मॉडल को अपनाया उत्रप्रदेश जमिंदारी उन्मूलन समीति की रिपोर्ट को माना इस समीति के जो अध्यक्ष थे वो जीव और 31 मिठा यह अधिकार मौल्य का धिकारों की सूची में आता है 1991 में सरकार ने पहला संशोधनändig किया संपत्ति को मौली का अधिकारों की सूची साठा दिया गया इससे राज़यों के भूमी सुधार कानूनों को फायदा पहुंचा और अब मैं आपको बताताहूं कि कि ये लागू कैसे हुआ देश की राज सरकारों ने सत्रा सौ लाख हेक्टेयर भूमी का अधिगरहन किया जमिदारों को मुआवजे के तौर पर छेसो सतर करोड़ों पर दिये गए कुछ राज्यों ने फंड बना लिया और जमीन मालिकों को बॉंड दे दिये गए ये बॉं बनाने और जमीन अधिकरण का अधिकार मिल गया और इसके बाद जो जब अधिकार मिल गया तो जमिदारी उन्मूलन के फायदे क्या हुए इसे सबसे बड़ा फायदा हुआ बंधवा मजदूरी का अंत हुआ यानि कि जो बंधवा मजदूर थे उनका अंत हो गया बंधव विहीनों को जमीनमिली साथ ही में रोटी भी मिली हाला कि कई। जमिदार अलग नमों से लग रखे रहे इस प्रक्रिया में तीस साल से ज्यादा का वक्त लगा अब जमीनदार वह नहीं है जिन के समस्थ-धार जमिंदार बाद में रंगदारी वसुलने वाले दबंग बन गए कई जमिंदारों ने राजनीतिकार रास्ता पकड़ लिया और उसके बाद तो हम लोग कहानी जानते ही है कि जो कहानी है वो इस तरह किये कि यह यह जो पूरी की पूरी मैंने आपको कहानी या इतिहास बताए है वो इसलिए बताया क्योंकि हमें यह पता चले कि आखिरकार जमिंदारी उन्मूलन एक्ट कब हुआ इसको पास कब किया गया और पास करने में सबसे बड़े पहले हम थे उत्तरप्रदेश और हमारे ही प्रदेश में हमारे ही प्रदेश के एक जिले के एक गाउं में अभ कि हम उन चीजों पर ही अपनी एनर्जी अपनी उर्जा को खत्म करते रहेंगे जिनके बारे में ना मुझे सवाल करना चाहिए ना उन गाउंवालों को सवाल करना चाहिए आप प्रदान मंतरी ने योजना बनाई है शौचाल ले की निर्माण योजना लेकिन आप वहां प है कि इस तरह की परदा को सबसे पहले जहाँ कहीं भी अडंगा हो उस अडंगे को खत्म करें क्योंकि आपको भारत को होना चाह razón कि कि अगर इसी तरह की अडंगे और इसी तरह की बदसूरत तस्वीरे देखने को मिलेंगी तो फिर शपने सपने इह रजाएंग। अगली प्रक it अपका गाना सुन्हा की टिना ऐऽ इंषी अछाना हो सकता है कि यह पता है आपको यह पता है ये में एरफून लगा कर वो बाते करते वे रेलवे क्रॉसिंग से गुजरा और उसने उसे पट्री पर दोड़ती भी मालगाड़ी का भी एहसास नहीं हुआ वो ट्रेन की चपेट में आ गया यह वक्की मौते मौके पर ही धर्दनाक मौत हो गई समझ सकते हैं कि एरफून का दोन सब्सक्राइब यह वर्ग वह इसकी चपेट में आता है कभी आपने नहीं सुना होगा कि बुजर्ग की चपेट में आए क्योंकि उनको आदत नहीं है हमारी यूपमें इयरफून लगाया और उसके बाद हम मस्ती से चले आटे मैं आपने देखा होगा बाइक पर इयरफू बाड़ भी कर रहे हैं आप वो संगीत का शौक बहुत अच्छा है लेकिन वो घर में होना चाहिए एक जिए के बैट के होना चाहिए सड़क पर चलते ट्रेन की पट्रियों में क्यों बे बे परवा हो गए हैं इतना लापरवा हो गए हैं कि आप अपनी पूरी जिंदगी कोई गाडी रौनते भी चली जाए और आपके इन आपके आपके माबाब के सपने आपके भाई के सपने इनके सब्सके सपनों पर भारी है वो है तीन मिनट का गाना दो मिनिट का गाना क्या जरूरी है कान में ऐयर phession लगाकर चलना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है जरूरी है थोड़ी सी समझदारी अगर वो समझदारी आपके अंदर होगी तो शायद इस खबर के बाद आप सब जगें गाउं से लेकर शहरों तक अब मैं इस खबर की अनालिसिस करूँगा और आपको बताऊंगा कि एरफोन से हाथ से क्यों होते हैं एरफोन सीधा कान में चुकी लगा होता है इस वज़े से साउंड लॉस जो है वो जीरो हो जाता है आप समझे दोनों कानों पर आगर आप उंगली डाल लीजे तो और उसक में बिल्कुल बेहोश हो जाते हैं कम सुनाई देने पर शरीर हकत नहीं करता है रिफ्लेक्स आपके काम नहीं करते ना आप किसी एक थर्ड वर्ड में चले जाते हैं एक इन्विस्टिकेशन यह बताता है कि शराब से भी खतरनाक है एयर फोन यह आप लोग ध्यान से सुनि दशमलाव आठ प्रतिशत इस्तर से जादा है यह हम नहीं कह रहे हैं यह युनिवस्ति आफ उटा का रिसर्च चौकाने वाला है शराब का यह शराब का यह इस तर ड्राइविंग के लिए माकूल नहीं है यानि दशमलाव आठ प्रतिशत इसको नोट कीजिए ध्यान से सुने जो युवा इस खबर को देख रहे हैं वो इस चीज़ को ध्यान से सुनिये मतलब गाड़ी चलाते वक्त इयर फोन का इस्तिमाल कहीं ज्यादा खतरनाक है और यह खतरनाक इस्तिमाल आपके लिए बहुत भारी पड़ सकता है अब फैक्ट यह है कि भारत में अगर इस अब 20.7744 ड्राइविंग के बाद हैड़ फोन यूज करती हैं 16.534 कभी कभी हैड़ फोन का स्टिमाल करते हैं 37.1 एक चाट फोन पर गाने सुनते हैं 21.65 प्रतिशत उची आवाज में गाने सुनते हैं 179 चाट हैड़ फोन से होने वाले खत्रे से वाकिफ हैं क्यानवे चात उने वाले खत्रों से वाकिफ नहीं है ये एक स्टेडी की गए थी जिसमें पता चला कि हैड़ फोन का सबसे जदा ईवा इस्तेमाल करते हैं और किस कि तरह से वो लोग इसका का इस्तिमाल करते हैं अमेरिका में एक रिसर्च की गई जिसमें जो कहा गया कि एर्फोन से जादतर हाथ से की शिकार 68 प्रतिशत पुरुष है यानि कि पुरुष जो कि अपने को बुद्यमान होने का दावा करते हैं और कहते हैं कि हम दुनिया पर राज करते हैं पॉलिटिक नाइन देशमलों हाथ से शहरों में 55 प्रतिशत हाथ से रेलवे पट्री पार्व करते वक्त रूरल एरिया में 11 प्रतिशत हेड़फोन के गलत इस्तेमाल से हाथ से 29 प्रतिशत हाथ से चैतावनी नजर अंदास करने से होते हैं चैतावनी में यानि कि हौन सारे नहीं सुना यह जो हाथ से हैं और यह जो हाथ सो की रिपोर्ट और हाथ सो की रिसर्च बता रही है यह बता रही है कि पूरे वर्ड में एक लापरवाही घर कर गई है यानि कि यह एर फून लगा के चलने की यह फैशन के मारे भी होता है लेकिन फैशन तो तब तक अच्छा है ना जब जब तक आप जिन्द हैं अगर आप जिन्दा लें दो फेशंज किस बात का करेंगे तो कोई ऐसा फेशन नहीं कीजिये कोई आइसी आदत नहीं डूल छो आपके आखरी आदत तावीट हो आपका आख्री फैशन-सा पूत अब किसको बताना रहता है कि आपको गाना बहुत अच्छा लगता सडख चलने के लिए बनाई गे Rig अनी सुनने के लिए नहिं बनाएं गिजा तो सबसे पहले युहाहों से भीडिए है कि वो लोग यह समझें कि जो इस्थान जिसके लिए बनाया गया है वो उसी के लिए इस्तिमाल करें गाड़ी चलाते वक्त इयरफोन का इस्तिमाल ना करें माबाप भी इस पर रोक लगाएं क्योंकि बहुत दुख होता है जब हम लोग इस तरी की खबरे सुनते हैं तो मेरी आप से गुजारिश है कि आप कृपया करके ध्यान रखें और ट्रैफिक पुलिस वाले से भी गुजारिश है कि ऐसे लोगों को रोक कर चालान जरूर करें क्योंकि हो सकता है चालान करेंगे उनको फौरी वक्त बुरा लगेगा लेकिन उनकी जिन्दगी बचेगी अब बात करते हैं आज के रियल ही जाशा है देखिए आज के हीरो की ये रिपोर्ट समाज में बदलाओ लाना मुश्किल है बात जब कूपरताओं की हो तो ये नामुम्किन सा लगता है लेकिन फटेपुर में एक महिला ने वो कर दिखाया है जो पियम मोधी का सपना था सेर पर मानउमल ढोकर गुजर बसर करने वाले लोगों की मालती ने अपनी कोशिश से ना केवल खुछ की जिंदगी बदली बल्के अपने समाज के लोगों को भी नई रा दिखाया मालती की माने तो मैला ढोने की स्कूप रथा को रोकने के लिए उसने शहर से लेकर ग्रामेड इलाकों तक जागरुपता अभियान चलाया एक दशक से चल रहा है अभियान का नंतिजा ये रहा कि आज बालमिक समाज में बदलाव आया और इस कूप रथा का कलंक मिट गया मालती का लोहा अब लोग मानने लगे हैं उसके काम की जिले में सराहना हो रही है अब मालती ने अपनी इस मुहिम में एक कड़ी और जोड़ दी है अब भूम हिन बालमिक समाज के लोगों को जमीन दिला कर उसे रोजगार से जोडने के शुरुआत की गई है जिसको लेकर जागरुकता अभियान जारी है मालती को विभिनस अंस्थाओं ने समय समय पर समानित करके हौसला बढ़ाय जाने का काम किया है सत्मे उजयते भी अपनी सरीयल हिरो को सलाम करता है सत्मे उजयते के लिए फटेपूर से महेश कुमार की रिपोर कि यूपी की हीरो को सलाम और इनके लिए एक शेर की जब साथ न दे कोई आवाज हमें देना हम फूल सही लेकिन पथर भी उठाएंगे यानि की जब कोई साथ नहीं देता है और इस तरह की अगर परंपरा को वो अकेले खतम कर रही है तो वो यह कहती भी नजारा रही हैं कि जब साथ न दे कोई तो आवाज हमें देना यह फूल सही हैं लेकिन यह पत्थर भी उठाएंगे पत्थर वाला नहीं जो दूसरे के माते पर छोट पहुचा दे पत्थर उसको प्रथा को खत्म करने वाला जिसको एक बार में इन्हों ने अपने ताकत और हिम्मत के बदावलत खत्म कर दिया और आपको इनको इस तरह से कुछ जवाब देना पड़ेगा कि धूप के छपपर हो या च्छाओं की देवारे अब जो कुछ भी उठाएंगे हम मिल जूल कर उठाएंगे क्यों नहीं हम इनका साथ देते हैं क्यों नहीं उनके हाथ में हाथ बटाते हैं क्या इनकी अकेले की जिम्मदारी है कि वो अकेले ही इस तरह की कूपरथाओं को खत्म करें हमें और आपको मिल कर चलना होगा अगर हमें जमेंदारी मैला डोना तमाम एसी डूर विवस्थाएं और बुरी बुरी प्रथाएं हैं जिनको खत्म करने का भीड़ा हमको उठाना ही पड़ेगा क्योंकि इस देश को बदलना है इस प्रदेश को बदलना है वस्रिफ सरकारे देश और प्रदेश को नहीं बदलती हैं, उसमें रहने वाले जीते जाकते इंसान बदलते हैं, उसूलों पर जो आच आए तो टकराना जरूरी है, और जिन्दा हो तो फिर जिन्दा नजर आना जरूरी है, तो हमें जिन्दा नजर आना है, जिन्दा कौमें ही कुछ करती हैं, तो इसल और उसके बाद आप देखेंगे कि किस तरह का परिवर्तन होता है जब परिवर्तन होता है तो निश्चेती सूरज निकलता है और सूरज ये कहते हुए निकलता है कि सच की हमेशा जीत होती है आज के लिए तहीं मुझे दीजे इजादत और अगर आपको अपनी राय भेजनी सत्ति में वजयते